हिंदू धर्म में अठारह पुराणों का वर्णन किया गया है। इन पुराणों में मनुष्य के कल्याण की बातें कही गई हैं। साथ ही यह भी बताया गया है कि मनुष्य के द्वारा किस मार्ग पर चलने से वह सफलता प्राप्त कर सकता है। बता दें कि हिंदू धर्म में गरुड़ पुराण को महापुराण की संज्ञा दी गई है। इसमें स्वयं भगवान विष्णु ने अपने प्रिय वाहन गरुड़ देव को मोक्ष के मार्ग का रहस्य बताया है। मान्यता है कि गरुड़ पुराण में दिए गए नियमों का करने से व्यक्ति अपने जीवन में आने वाले कई संकटों को टाल सकता है और सफलता प्राप्त कर सकता है। साथ ही वह मृत्यु के बाद जीवन मरण के चक्र से मुक्त हो जाता है। आइए गरुड़ पुराण से जानते हैं सफलता के कुछ मूल मंत्र। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि जो व्यक्ति दूसरों के प्रति द्वेष की भावना रखता है, वह कभी सफल नहीं हो पाता है। यदि ऐसा व्यक्ति आपके संगत में है तो उससे दूरी बना लें। ऐसा इसलिए क्योंकि इसका प्रभाव आपके जीवन पर भी पड़ सकता है। साथ ही ऐसे व्यक्ति के कारण सफलता प्राप्त करने में कई प्रकार की बाधाएं उत्पन्न हो सकती हैं। ऐसे व्यक्ति से सदैव सतर्क रहें। महापुराण में यह भी बताया गया है कि जो व्यक्ति अपने लक्ष्य के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण रखता है, वह सदैव सफल होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि वह अपने लक्ष्य के लिए मेहनत और लगन से कार्य करता है। ऐसे व्यक्ति ही खराब भाग्य को सकारात्मक रूप देकर अच्छे में बदल सकते हैं। इसलिए व्यक्ति को सदैव अभ्यास करते रहना चाहिए और जीवन के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण रखना चाहिए। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि जो व्यक्ति बीमारियों से दूर रहता है और सदा ऊर्जावान रहता है, उसे ही सफलता प्राप्त होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि सफलता के मार्ग में कोई भी अड़चन उत्पन्न नहीं होती है। इसलिए व्यक्ति को प्रतिदिन सुपाच्य और संतुलित भोजन ही करना चाहिए। ऐसे व्यक्ति ही सभी बीमारियों से दूर रहते हैं और सफलता के मार्ग पर बिना किसी रुकावट के आगे बढ़ते रहते हैं। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि जो व्यक्ति धर्म के मार्ग पर चलता है, वही सफल और सम्मानित व्यक्ति कहलाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि धर्म सदा नियमबद्ध रूप से जीवन जीना सिखाता है। जो व्यक्ति अनुशासन का पालन करके अपना जीवन व्यतीत करता है और लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आगे बढ़ता है, वही जीवन में सफलता प्राप्त कर लेता है।